मिन्ता रस्टूई में आपका सौगते हैं, आज हम मनाने वारे एक हेल्दी डिंक शेक तो इस रेस्पी को बनाने के लिए हमें जितने भी इंग्रीजिएंट चाहिए वो सारे ही सारे हेल्दी हैं और हमारे सहत के लिए बहुत फाइदा मन्द है तो इसके लिए हमें चाहिए है काजू, मदाम, अक्रोट और मुफली, शहद हमें चाहिए इसके लिए बैरीज और अब हम लेंगे मिकसर ग्राइंडर में हम डाल देंगे पादाम और मुफलियां इन दोनों को हम पहले ग्राइंड कर लें क्योंकि ये दोनों चीजे थोड़ी कड़ी होती हैं तो इन्हें हम पहले ग्राइंड कर लेंगे और हमाई जो काजू हैं और अख्रोट जो हैं उन्हें हम बाद में भी ग्राइंड कर सकते आप चाहें तो इन दोनों को साथ में ग्राइंड करने या बाद में कुछ फर्क नहीं है आप दोनों साथ में या फिर दोनों को अलग अलग भी कर सकते हैं तो जैसा हमने आपको बताया था कि हम इने बाद में ग्राइंड करेंगे तो हम इने बाद में ही ग्राइंड कर रहे हैं तो देखिए हमारा जो अख्रोट और काजू है तो इनका जो हमारा हमने जो इनका पेस्ट बनाया है वो थोड़ा गीला है तो इससे हमारा जो पाउडर वो खराब तो नहीं होगा लेकिन ये अख्रोट और काजू जो है उनमें थोड़ा गीला बन रहता है थोड़ी मोईस्च इसलिए हमारा जो पेस्ट बना हुसूरत गीला है अब हम इन दोनों पेस्ट और अब हम इतने पूरे मसाले को अपने की इंडियन्स को मिक्स कर लेंगे यह एक बहुत अच्छी रैस्पी है यह आप इससे चाहे सुबह रात को कभी भी पी सकते हैं इसे इस पाउडर को आप दूद में मिक्स कीजिए और हमारी रैस्पी बिकुल सिंपल है आप इसे कभी भी बना सकते हैं और इसके लिए बिकुल हमें कुछ ही एग्रीडियन्स की ज़रूत है कुल छटपट बनने वाली रैस्पी है और हम एक आज का ग्लास लेंगे उसमें अपना यह जो हमने पाउडर बनाया है उसको हम डालेंगे आप एक चम दो चमश हमने डाला है आप चाहिए तो कम भी कर सकते हैं और अब हम डालेंगे इसमें दूध दूध हमने आप दूध को आप थोड़ा गुनगुना करके डालीजिए या फिर आप ठंडा दूध भी डाल सकते हैं और अब हम इसमें आलेंगे दूध चमश है और अब हम इसमें मिक्स कर लेंगे आप इसमें जाएं तो चॉकलेट साथ भी डाल सकते हैं और यह कीवीय की बहुत अच्छा लगता है और बेना चॉकलेटी के भी बहूत अच्छा लगता है तो अब हम आना हमने हमार जो पाउडर था आप उसको इसमें अच्छे से मिक्स कर लीजिए तक इसमें कोई लंब सिना रहे हैं और यह अच्छे से आपके जो दूद में मिक्स हो जाए तो लीजिए हमारा जो मिक्स है वो बनके तयार है देखिए यह बहुत एक हल्दी रेस्पी है आप इसे जब चाहे ना सकते हैं और वेडियो देखने के लिए धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वेडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए बाई बाई